Welcome back to my YouTube channel Sagar study group. और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ओपन बुक से जो 2021 में एग्जामिनेशन हो रहे हैं एनुअल एग्जाम्स, और ये जो रहेगा हमारा आज के वीडियो में BSc SECOND YEAR का केमिस्ट्री का पेपर सेकंड, इसका फर्स्ट पेपर जो है वो पहले से हमारे चैनल पर अपलोड है, तो अगर आपने उसे नहीं देखा तो आप चैनल पर जाकर उसे देख सकते हैं। और ये जो एग्जाम्स जो केमिस्ट्री का है ये फॉर रेगुलर स्टूडेंट जो कि नियमित विद्यार्थी हैं, नॉट फॉर प्राइवेट स्टूडेंट, ठीक है। तो ये होगा जो इसका टॉपिक है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, और मैक्सिमम यहाँ पे जो नंबर है यानी मार्क्स हैं यहाँ पे 27 है। तो सभी तीनों खंडों के प्रश्न जो निर्देश अनुसार हल करने हैं और अंकों का विभाजन जो है वो वहाँ नोटिस में अलग से दिया रहेगा, ठीक है। तो without wasting your time video शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने के पहले अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा सेक्शन ए यानी खंड आ। इसमें आ जाएँगे हमारे वस्तुनिष्ठ प्रश्न, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, और किन्हीं चार प्रश्नों को हल कीजिए। और यहाँ प्रत्येक प्रश्न वन अपॉइंट टू यानी कि आधे अंक का है। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा सही उत्तर का चयन कीजिए। तो फर्स्ट हो जाएगा ऑक्सीकारक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन डी यानी सभी, ठीक है। ये सभी क्या है, ऑक्सीकारक है। फिर देखते हैं नेक्स्ट आता है सेकेंड नंबर पे, लेथेनियम किस संक्रमण श्रेणी में आता है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन ए यानी प्रथम। फिर देखते हैं नेक्स्ट, अब नेक्स्ट आता है हमारा थर्ड नंबर पे, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ये सभी, ठीक है। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी ये सभी, यानी पी डी, ए जी और एच जी ये सभी होंगे। फिर आ जाएगा हमारा चौथा, थोरियम की सबसे प्रमुख ऑक्सीकरण अवस्था है, तो ये हो जाएगा इसका ऑप्शन सी और ये हो जाएगा प्लस के फोर, ठीक है। फिर आ जाएगा हमारा फिफ्थ, उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था सर्वाधिक हो गई, तो ये हो जाएगा आर यू, ठीक है, ऑप्शन सी। अब देखते हैं हमारा सेक्शन बी, इसमें आ जाएँगे हमारे लघु उत्तरीय प्रश्न और ये होगा जो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन से, और इसमें आ जाएँगे हमारे जो नोट्स है इसका, इसमें सभी पाँच प्रश्नों के आपको उत्तर करने हैं और प्रत्येक इकाई से एक प्रश्न करना अनिवार्य है। और यहाँ पे जो हर एक क्वेश्चन है वो दो नंबर का है। तो देखते हैं यूनिट फर्स्ट यानी इकाई एक से जो इसका फर्स्ट क्वेश्चन आया है, इसमें हमने इसका अथवा किया है जो कि था गॉस विधि से चुंबकीय सुग्राहिता का मापन कैसे किया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है आप यहाँ से सही कर सकते हैं और चाहे तो आप वीडियो पॉज करके लिख लीजिए या स्क्रीनशॉट लेकर भी आप इसे लिख सकते हैं। और यहाँ पर भी है इसका आंसर। फिर आ जाता है हमारा इकाई दो यानी यूनिट जो सेकंड है, और प्रश्न क्रमांक तीन, क्यूरी बीज नियम पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, write short note on Curie Base law, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका आंसर है वो यहाँ पे दिया गया है।
अब देखते हैं हमारे इकाई तीन यानी यूनिट थर्ड, प्रश्न क्रमांक चार, और हमने इसका किया है अथवा पावरबॉक्स चित्र को संक्षिप्त में समझाइए, explain in brief power box diagram. तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर है आप यहाँ से इसे कर सकते हैं। यहाँ पर भी है, ये इसका जो डायग्राम बना हुआ है। फिर आ जाता है इकाई चार और प्रश्न क्रमांक पांच, लेंथेनाइड संकुचन एवं एक्टिनॉइड संकुचन में अंतर लिखना है, और इसमें जो इसके अथवा नहीं दिया गया था इसका मुख्य प्रश्न ही किया गया है, तो ये यहाँ पर दिया गया तो आप इसे यहाँ से कर सकते हैं। फिर आ जाएगा हमारे इकाई पांच यानी यूनिट फिफ्थ और प्रश्न क्रमांक छह, आरहीनियस सिद्धांत को समझाइए, ठीक है, एक्सप्लेन आरहीनियस प्रिंसिपल। तो यहाँ पे दिया गया है इसका आंसर, तो आप इसे यहाँ से कर सकते हैं। फिर आ जाता है हमारा सेक्शन सी यानी खंड सा, यहाँ पे आ जाएंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस, और यहाँ प्रत्येक प्रश्न के लिए तीन अंक निर्धारित हैं और सभी पांच प्रश्नों के उत्तर आपको करने हैं। इकाई एक यूनिट फर्स्ट, और इसमें हमने किया है इसका अथवा, जो कि था पोटेशियम परमैंगनेट बनाने की विधि, गुण तथा उपयोग लिखिए, right method of preparation, classification and use of potassium permanganate. तो यहाँ पे दिया गया, तो आप इसे यहाँ से कर सकते हैं और इसके फिर ये उपयोग दिए गए हैं। फिर आ जाएगा हमारा इकाई सेकेंड यूनिट सेकेंड और फिर प्रश्न क्रमांक आठ, और हमने किया है इसका अथवा, जो कि था संक्षिप्त में समझाइए, जो हमें समझाने थे। फर्स्ट आयनिक त्रिज्याएं, सेकेंड स्पेक्ट्रल गुण, और तीसरा त्रिविम रसायन, ठीक है। तो पहला तो जाएगा ये आयनिक त्रिज्या वाला, फर्स्ट में आपको ये लिखना है उसके, सेकेंड में ये जो स्पेक्ट्रम प्रभाव था उसे लिखना है, और फिर ये आ जाएगा आपका तीसरे नंबर पे जो था उसे। फिर आ जाता है हमारे इकाई तीन यूनिट थर्ड और प्रश्न क्रमांक नौ, और ये आपको समझाने हैं, कीलेट यौगिक को समझाइए और लैटिमर को भी समझाइए, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका लैटिमर, ठीक है, और ये हो जाएगा कीलेट। फिर आ जाएगा इकाई चार प्रश्न क्रमांक दस, लेंथेनॉइड तत्व क्या है, इसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए। तो इसका जो राइट आंसर है आप यहाँ से इसे कर सकते हैं, यहाँ पे इसका सही उत्तर दिया गया है और उसके जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो यहाँ पे दिए गए हैं। फिर आ जाता है हमारे इकाई पांच यूनिट फिफ्थ प्रश्न क्रमांक ग्यारह, अम्ल क्षार क्या है, जो लक्स फ्लड धारणा समझाइए, जो लक्स फ्लड धारणा है इसको समझाना है। तो यहाँ पे दिया गया है इसका राइट आंसर, तो आप इसे यहाँ से कर सकते हैं। फिर ये इसकी उपयोगिता है।
और आज की वीडियो में हमने BSc SECOND YEAR CHEMISTRY का पेपर सेकंड के बारे में सभी प्रश्न उत्तर जाने। एंड आई होप आपको वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी के सब्जेक्ट्स की वीडियो भी बहुत जल्द अपलोड कर दी जाएंगी चैनल पर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।